दोस्तो पंडित दिरेंद्र कृष्ण सास्त्री या फिर बागेश वर धाम सरकार ये नाम आपने जरूर सुना होगा कई दिनों से चर्चा में बना हुआ है पंडित जी आजकल अपनी राम का था और दिवे दर्बार को लेकर बहुत चर्चा में है कुछ एक विवादित बयानों को लेकर भी उनके चर्चा हो रही है कहते हैं कि वे उपन के दादा जी की तरह ही छतरपुर के एक गाउं के अंदर हन्मान जी के मंदर के पास दिवे दर्बार लगाते थे उनके लोग इस दर्बार के वीडियो को सोशल मीडिया पर धीरे धीरे पोस्ट करते रहे धीरे धीरे वे सोशल मीडिया के मादिम से बहुत लोगप्री हो गए पिछले कुछ एक दिनों से बागेश और धाम सरकार ट्विटर पर भी ट्रेंड करता है इसी के साथ ही सारे न्यू चैनल और सब जगे यही न्यू दिखाई जा रही है तो क्या है पूरा माजरा ये आज की इस वीडियो के अंदर जाने की वीडियो पूरा देखें और व्यक्ति जब तक उठके उनके पास पहुंच था तब तक शास्त्री जी एक पर्चे के अंदर उस व्यक्ति के नाम पते सही तो उसकी समस्या लिख लेते हैं और उसी में उसका समधान भी लिख लेते हैं उनके पता का नाम क्या है बेटे का नाम क्या है कई मीडिया चैनलों वालों ने इस बात की पर्ताल की रेक्ट वैयर रहस से नहीं जान पाए आановगर यह व्यक्ति कैसे लोगों के मन की बात जान लेता है छोटे से गाओं के अंदर जब सेकड़ों से हजारों हजारों से लाखों लोग आने लगे तो धिरेंदर कृष्ण सास्त्री जी ने उद दूसरे शहरों में जाकर भी दिवे दर्बार लगाना शुरू कर दिया इस पर उनका कहना है कि लाखों लोगों का पर्चा बनाना संभव नहीं है इस दे अब हम खुद ही लोगों के पास जाकर उनके सहर में दर्बार लगा लेते हैं ताकि लोगों को सुविदा हो हमारे दर्बार निशुल्क है इसकी में किसी भी तरह की सुल्क नहीं लिया जाता मंदिर में या रामकथा में हमें जो भी पैस समलता है हम उसे गरीब की बीटियों की शिक्षा और साधी में खर्च कर देते हैं पंडित धिरेंद्र कृष्ण सास्त्री जी जब धेरे धेरे लोग प्रिय होने लगे तो अब वह रामकथा भी कहने लगे जगे जगे जाकर वे रामकथा कहते हैं और लोगों को हर्मान जी की बक्ती करने के लिए प्रेरित करते हैं राम कथा के दुरान ही वे कुछ ऐसे भी बोल जाते हैं जिससे विवाद उत्पन हो जाता है हाल इमें उन्होंने राम नवमी के जुलूस पर पत्थर भेंके जाने पर गटना हुई थी उसके बाद कड़ी प्रतिक्रिया देते हो हिंदों से कहा कि जाग जाओ वर्णा जागन और वहां के भार्ट्य समदाय के बीच राम कथा का वाजन किया और प्रवचन दिया अब उनकी लोग प्रियता देश में ही नहीं बलकि विदेश में भी फैल चुकी है तो दोस्तों ये तो सारी थी बागेश और धाम सरकार के थोड़ से इतियास और आपको एक परिचे मातर देने की बात अब देते हैं कि सोसल मीडिया में कई दिनों से बागेश और धाम सरकार को कई सारी बाते हो रही हैं वो क्या है कथा बाचक धिरेंदर कृष्ण सास्त्री जी पर कई सवाल उठाये जा रहे हैं उन्हें लेकर कहा जा रहा है कि देश में अंद्विश्वास फैलाने का काम कर रहे हैं उनके पास कोई सिद्धी नहीं है बलकि वो लोगों को भावनाओं के साथ खिलवाड कर रहे हैं दिरेंदर शास्त्री पर ये भी आरोप लगाये जाते हैं कि बागेश और धाम सरकार से प्रिश्वत कतावाचक दिरेंदर शास्त्री अपने उपर लगाये गए आरोप उपर खुलकर अपना बयान भी जारी नहीं करते हैं लेकिन फिलाल उन्होंने कई सारे बयान जारी किये हैं और कई सारे न्यूस चैनलों पर उनके बयान आते हैं, कई वो ये कहते पाये जाते हैं कि मैं किसी से नहीं डरता, हिंदू शेर हैं भगोडे नहीं हैं, इतना ही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि यहां तो लोगोंने बगवान राम को नहीं छोड़ा है उन पर भी सवाल उठाएं हैं बगवान राम से उनके होने के लिए सबूत मांगा गया है हम तो आम इंसान हैं हमें कब छोड़ेंगे वहीं महाराष्ट की संस्ता अंद्र शद्धा अन्मुलन समीति के शाम मानव ने धिरेंद्र सास्त्री पर अंद्र विश्वास फैलाने का आरोब लगाया उन्होंने बागेश्वर धाम सरकार को चुनोती भी दी वनागपुर में उनके मंच पर आये और अपने चमतकार दिखाएं संसान ने कहा कि अगर दिरेंद्र शास्त्री ये सकरते हैं तो उन्हें तीस लाक रुपे तक द दरूरत नहीं है निरेंद्र शास्ती जी का कहना है कि हम साथ दिन की ही कता करते हैं बागेश्वर महाराज का कहना है कि मैं चुनोती स्विकार करता हूं जिसे चमतकार देखना हो बागेश्वर धरवार आये उन्होंने कहा श्याम यहां राइपूर आए और टिकेट का घर हम मैं दूंगा बागेश्वर धाम सरकार ने अपने उपर लगाए गया रोप पर कहा कि हम दावा नहीं करते हम आपकी समझवा को मिटा देंगे हमें अपने इश्वर पर विश्वास है हमारे इश्वर लोगों की परिस्थानी और तकलीफ को दूर करते हैं उन्होंने कहा कि क इस सारी समझा फिलाल चल रही है दिरेंदर कृष्ण सास्त्री जी आगे क्या करते हैं वो हम आगे की वीडियो के अंदर आपको बताएंगे फिलाल की सारी हाल चाल आपको इस वीडियो के अंदर मिल गई होगी वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिएगा और उनके आप कहा से वीडियो देख रहे हैं ये भी कॉमेंट के अंदर लिखिए आप कहा से वीडियो देख रहे हैं ये भी कॉमेंट के अंदर लिखिए आपके क्या विचार हैं वो भी कॉमेंट के अंदर लिखिए ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीज